नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। लद्दाख स्वायत्त पर्वतीय विकास परिषद की टिमिस गाम सीट पर कांग्रेस को मिली जीत। उपचुनाव में बीजेपी उम्मीदवार को हराया। कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ने कहा, गुलाम नबी आजाद के लिए है breaking news. महाराष्ट्र के औरंगाबाद में छत्रपति शिवाजी की प्रतिमा अनावरण पर हुआ हंगामा। सीएम एकनाथ शिंदे ने किया प्रतिमा का अनावरण। एनसीपी छात्र संगठन ने किया शुद्धिकरण। विरोधी दल को निमंत्रण न देने पर नाराज थी एनसीपी। प्रशांत किशोर के दावे को जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह ने किया खारिज। कहा, नीतीश ने नहीं दिया पीके को साथ आने का ऑफर, पीके करते हैं अपनी मार्केटिंग। लंदन के लिए रवाना हुई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, महारानी एलिजाबेथ के अंतिम यात्रा में होंगी शामिल। तो ये थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की, जो जुड़ी है bharat jodo yatra को लगातार मिल रही सफलता से। कांग्रेस की bharat jodo yatra का आज दसवां दिन था और हर दिन की तरह आज भी यात्रा की शानदार शुरुआत हुई, जिसने कांग्रेस को एक कदम और आगे बढ़ा दिया। तो क्या रहा आज का कांग्रेस का कार्यक्रम, इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा। वहीं तेलंगाना चुनाव में खुद को बेहतर बताने की होड़ में लगी टीआरएस और बीजेपी में आज फिर आरोप प्रत्यारोप का दौर देखने को मिला, तो किसने क्या कहा ये भी जानेंगे। इसके साथ ही गुजरात में कमजोर होती बीजेपी हार के डर से क्या पैतरे अपना रही है, इस पर भी होगी बात। और उद्धव ठाकरे ने एक बार फिर शिंदे गुट को क्यों दे डाली खुली चुनौती, साथ ही ये भी जानेंगे कि कैसे केंद्र तेजस्वी यादव पर बना रहा है दबाव। आज की इन अहम खबरों के अलावा और भी दूसरी खबरों पर रहेगी नजर, लेकिन सबसे पहले बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के साथ। तो दोस्तों, bharat jodo yatra ने देश में धूम मचा दी है। इस यात्रा से कांग्रेस अपनी खोई हुई जमीन पा सकती है, क्योंकि इस यात्रा को उसके लिए संजीवनी के रूप में देखा जा रहा है। वहीं आज इस यात्रा का दसवां दिन पूरा हो गया, तो क्या कुछ हुआ आज और कहां पहुंची यात्रा, जानने के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट। bharat jodo yatra का आज दसवां दिन था और हर दिन के साथ यात्रा से जुड़ने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। आज rahul gandhi को केरल की एक महिला ने चटाई भेंट की, जिसका फोटो rahul gandhi ने अपने TWITTER अकाउंट पर पोस्ट किया। साथ में लिखा, आज सुबह एक नायाब तोहफा मिला, प्यार के धागों से बुनी एक चटाई एक मां की ओर से बेटे के लिए। bharat jodo yatra आगे बढ़ती जा रही है तो दूसरी तरफ कांग्रेस के बीजेपी पर हमले भी बढ़ते जा रहे हैं। कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ने कहा, बीजेपी शासन में एक तरह से देश का बंटवारा हो गया है। देश जबरदस्त आर्थिक असमानता, सामाजिक ध्रुवीकरण और सत्ता के केंद्रीकरण का सामना कर रहा है। बीजेपी ने समाज के विभिन्न वर्गों के बीच बड़े पैमाने पर विभाजन पैदा किया है।
आज लोग धर्म, संस्कृति और यहाँ तक कि खान पान को लेकर बटे हुए हैं। राज्य सरकारों के अधिकार प्रधानमंत्री कार्यालय ने छीन लिए हैं। इसके साथ ही जयराम रमेश ने यह भी ऐलान किया कि एक नवंबर से कांग्रेस असम में असम जोड़ो यात्रा शुरू करेगी। असम जोड़ो यात्रा का ऐलान करते हुए जयराम ने कहा कि असम के सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा पार्टी के विधायकों को प्रभावित करने की कितनी भी कोशिश कर लें, कांग्रेस नहीं रुकेगी। हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई विधायक शर्मा की तरह पार्टी छोड़ देता है। इस बीच कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि आज उनका जन्मदिन है, हम उन्हें इसकी शुभकामनाएं देते हैं। आज पीएम मोदी की उपलब्धियों की खूब चर्चा हो रही है। देश के युवाओं को मोदी जी ने इतना कुछ दिया है कि वो आज का दिन राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के रूप में मना रहे हैं। bharat jodo yatra से जहां कांग्रेस को मजबूती मिलती दिख रही है, वहीं कांग्रेस विरोधी दल उस पर तंज कसने से भी नहीं चूक रहे हैं। दिल्ली के सीएम और आप संयोजक अरविंद केजरीवाल ने यात्रा को असफल बताते हुए कह दिया कि कांग्रेस को कमजोर करने के लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये काम कांग्रेस सांसद rahul gandhi खुद ही कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ बीजेपी यात्रा के साइड इफेक्ट से परेशान दिख रही है और यात्रा को विवाद का केंद्र बनाने की कोशिश कर रही है। कांग्रेस की इस यात्रा की शुरुआत भले ही दक्षिण से हुई हो, लेकिन इसका असर देश भर में नजर आ रहा है। यही कारण है कि बीजेपी डरी हुई है और दक्षिण में पहले से कमजोर बीजेपी अब वहां और भी ज्यादा फोकस कर रही है। उसी के चलते आज अमित शाह तेलंगाना दौरे पर पहुंचे और उन्होंने तेलंगाना सरकार पर निशाना साधा, तो वहीं केसीआर ने भी बीजेपी को निशाने पर ले लिया। बीजेपी भले ही देश के ज्यादातर राज्यों पर काबिज हो, लेकिन कर्नाटक को छोड़ दक्षिण में हमेशा वो बेदम साबित हुई है। हालांकि वो तेलंगाना में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए जोर जरूर लगा रही है, लेकिन उसके लिए राह आसान नहीं है, क्योंकि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव लगातार उसके खिलाफ हुंकार भर रहे हैं, साथ ही केंद्र के विपरीत भी जा रहे हैं। दरअसल राज्य सरकार ने 17 सितंबर को तेलंगाना राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया, जबकि केंद्र ने इसे हैदराबाद मुक्ति दिवस के रूप में नामित किया। इस तकरार के बीच मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने इशारों इशारों में बीजेपी को जमकर ललकारा और आरोप लगाया कि देश और तेलंगाना में सांप्रदायिक ताकतें समाज को बांटने और लोगों में नफरत फैलाने की कोशिश कर रही हैं। अगर धार्मिक कट्टरता बढ़ती है तो ये राष्ट्र के जीवन को नष्ट कर देगी और इसके परिणाम स्वरूप मानवीय रिश्ते बिगड़ेंगे। लोगों के बीच इस तरह का विभाजन किसी भी तरह से उचित नहीं है। तेलंगाना के सीएम की ये टिप्पणी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के हैदराबाद दौरे के बीच आई है। यहाँ केंद्रीय गृह मंत्री ने तेलंगाना मुक्ति दिवस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि बीजेपी को तो आजादी 1947 में मिल गई थी, लेकिन हैदराबाद पर आज भी निजामों का राज है। उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ की जनता को अब सिर्फ 13 महीने के लिए इसे झेलना होगा। इतना ही नहीं, अमित शाह ने कहा कि राज्य के लोग आधिकारिक तौर पर हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाना चाहते थे। विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं ने इसका वादा भी किया, लेकिन सत्ता में आने के बाद उन्होंने वोट बैंक की राजनीति के कारण जश्न मनाने से इनकार कर दिया। अब अमित शाह तो राज्य सरकार को घेर रहे हैं, लेकिन सत्तारूढ़ पार्टी भी पलटवार कर रही है, जिससे राजनीतिक पारा बढ़ता जा रहा है। अब चुनाव है तो सियासी पारा तो गरमाएगा ही, लेकिन देखना होगा कि चुनावी रेस में कौन आगे निकलेगा।
टीआरएस और बीजेपी के बीच आज जमकर जुबानी जंग देखने को मिली। हालांकि तेलंगाना में मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस है और बीजेपी कांग्रेस को ही मुकाबले से हटाना चाहती है और ऐसी ही कोशिश बीजेपी गुजरात में कर रही है, जहां बीजेपी की ही सत्ता है और इसका इस्तेमाल करते हुए वो कांग्रेस नेताओं की छवि खराब करने की कोशिश कर रही है। कैसे, देखिए रिपोर्ट। गुजरात में अभी से चुनावी शोर देखने को मिल रहा है। सत्ताधारी बीजेपी, मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी तीनों ही दल अपनी पूरी ताकत झोंक रहे हैं, जिससे बीजेपी डरी हुई है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा डर कांग्रेस से लग रहा है, क्योंकि पार्टी हर मोर्चे पर बीजेपी को कड़ी टक्कर दे रही है और सरकार को घेरने के लिए उसके पास मुद्दों की भरमार है। ऐसे में बीजेपी अब कांग्रेस को कमजोर करने की हर संभव कोशिश कर रही है और इसके लिए वो कांग्रेस नेताओं की छवि खराब कर रही है, जिसके चलते पिछले दिनों राज्य के पूर्व गृह मंत्री और कांग्रेस नेता विपुल चौधरी को गिरफ्तार कर लिया गया था और उनको आज सात दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। और पूर्व गृह मंत्री के खिलाफ हुई इस कार्रवाई पर जिग्नेश मेवानी ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा था, जिसके बाद जिग्नेश मेवानी खुद निशाने पर आ गए हैं और उन्हें छह महीने की सजा सुनाई गई है, जिस पर जिग्नेश ने एक बार फिर सरकार को आड़े हाथों लिया है। जिग्नेश ने ट्वीट कर कहा, यूनिवर्सिटी का हाल बाबा साहेब के नाम पर हो, ये मांग करना भी अब एक अपराध हो चुका है। इससे पहले एक अन्य ट्वीट करके उन्होंने अपने खिलाफ हुई कार्रवाई की जानकारी देते हुए बिल्किस बानो के दोषियों को रिहा करने को लेकर भी सरकार पर निशाना साधा था। अहमदाबाद के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट द्वारा मेरे सहित उन्नीस आरोपियों को छह महीने की सजा सुनाई गई है। 2016 में गुजरात यूनिवर्सिटी के कानून भवन का नाम बाबा साहेब अंबेडकर भवन रखने की मांग के साथ रोड ब्लॉक करने का ये मामला है। आंदोलनकारियों को सजा और बलात्कारियों को रिहाई। हालांकि इस मामले के बाद राज्य की सियासत गर्मा गई है और कांग्रेस आक्रामक हो गई है। कांग्रेस का आरोप है कि बीजेपी ये सब कुछ हार के डर से कर रही है। कांग्रेस का आरोप है कि गुजरात चुनाव में बीजेपी को हार का डर सता रहा है, इसलिए वो इस तरह की हरकतें कर रही है। गुजरात में सत्ता की लड़ाई छिड़ी है और महाराष्ट्र में वर्चस्व की लड़ाई छिड़ी हुई है और ये लड़ाई है उद्धव गुट और शिंदे गुट के बीच। अब इस लड़ाई के बीच उद्धव ने एक बार फिर शिंदे को खुली चुनौती दे दी है। तो क्या बोले उद्धव, देखेंगे रिपोर्ट में। महाराष्ट्र की सियासत में इस समय एक चर्चा जोरों पर है कि दशहरा रैली के लिए मुंबई का शिवाजी पार्क किसे दिया जाएगा, उद्धव गुट को या शिंदे गुट को, क्योंकि ये दोनों ही रैली के लिए इस पार्क की मांग कर रहे हैं। हालांकि आखिरी फैसला बीएमसी का ही होगा, लेकिन फिलहाल इस बहस के चलते राज्य की सियासत गरमाई हुई है और दोनों ही गुटों में बहस बढ़ती ही जा रही है। इसी बहस के बीच आज फिर उद्धव ठाकरे ने शिंदे गुट को खुली चुनौती देते हुए बड़ा ऐलान किया है। उद्धव ने साफ किया कि शिवसेना की दशहरा रैली शिवाजी पार्क में ही होगी। आज हुई बैठक के दौरान उद्धव ने ये घोषणा करते हुए समर्थकों से भीड़ जुटाने की अपील भी की। इसके साथ ही उद्धव ने उनका साथ छोड़कर बीजेपी से हाथ मिलाने वाले विधायकों पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि शिवसेना छोड़कर जाने वाले ठग हैं। इस मामले पर जुबानी जंग तेज होती जा रही है, क्योंकि इससे पहले शिंदे गुट की तरफ से भी ये दावा आया और उन्होंने भी बीएमसी के बार्ड ऑफिस में एप्लीकेशन दी हुई है। दरअसल ये लड़ाई अब वर्चस्व की लड़ाई हो चुकी है। ऐसे में उद्धव और शिंदे दोनों ही गुट शिवसेना पर अपना दावा ठोक रहे हैं।
बता दें कि हर साल दशहरे पर शिवसेना शिवाजी पार्क में परंपरागत रैली करती आई है। ऐसे में उद्धव इस बार भी यहां रैली करना चाहते हैं और खुद को असली शिवसेना बता रहा शिंदे गुट भी शिवाजी पार्क में ही रैली करना चाहता है। ऐसे में अब सभी की निगाहें बीएमसी पर जाकर टिकी हैं। बीएमसी की तरफ से शिंदे गुट या उद्धव गुट में से किसको शिवाजी पार्क में दशहरा रैली करने की इजाजत दी जाती है, लेकिन उद्धव ठाकरे के तेवर बता रहे हैं कि फैसला किसी के भी हक में आए, उद्धव गुट शिवाजी पार्क में ही रैली करेगा और वो पीछे हटने वाले नहीं हैं। उद्धव ने साफ कर दिया है, चाहे कुछ भी हो जाए रैली तो शिवाजी पार्क में ही होगी। हालांकि मामला बीएमसी के पास है और शिंदे गुट उस पर दबाव बना रहा है कि अनुमति उसे दी जाए, क्योंकि वो सत्ता में है और अपनी शक्तियों का फायदा उठाने की कोशिश में है। जैसे केंद्र सरकार अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल करती है और किसी को परेशान करने के लिए जांच एजेंसियों को आगे कर देती है, और अब उसके निशाने पर आ गए हैं तेजस्वी यादव। बिहार में महागठबंधन को कमजोर करने की कोशिश में जुटी हुई है बीजेपी। पार्टी के दिग्गज नेता तो बिहार का दौरा कर ही रहे हैं, साथ ही केंद्रीय जांच एजेंसियों ने भी महागठबंधन के नेताओं को अपने रडार पर ले लिया है। खासतौर पर आरजेडी नेता कुछ ज्यादा परेशान दिख रहे हैं और अब तो सीबीआई ने सीधे बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर ही निशाना साध दिया है। तेजस्वी यादव की जमानत के खिलाफ सीबीआई दिल्ली की विशेष अदालत में पहुंच गई और कहा कि उनकी जमानत को रद्द किया जाए। सीबीआई की स्पेशल जज गीतांजलि गोयल ने याचिका पर तेजस्वी यादव को नोटिस भेज दिया है। कोर्ट ने तेजस्वी से सवाल किया है कि क्यों ना उनकी जमानत को रद्द कर दिया जाए। कोर्ट के नोटिस के बाद से बिहार की सियासत में अचानक ही उफान आ गया है। दरअसल मामला आईआरसीटीसी टेंडर से जुड़ा हुआ है। इस मामले में तेजस्वी यादव 2018 से ही जमानत पर हैं। सीबीआई इस मामले में तेजस्वी यादव सहित दूसरे आरोपियों के खिलाफ कोर्ट में चार्जशीट भी दायर कर चुकी है और चार साल बाद सीबीआई अब तेजस्वी की जमानत रद्द करवाने की कोशिश कर रही है। सीबीआई की याचिका को लेकर अब आरजेडी नेता सवाल उठा रहे हैं, जब तेजस्वी यादव ने जमानत की सभी शर्तों का पालन कर रहे हैं। जब तेजस्वी यादव जमानत की सभी शर्तों का पालन कर रहे हैं और जमानत मिलने के चार साल तक उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया है जो कोर्ट के आदेश को चुनौती देता हो, तो फिर अचानक ही सीबीआई क्यों तेजस्वी की जमानत को रद्द कराने पे तुल गई है। आरजेडी का दावा है कि महागठबंधन पीएम मोदी की राह में कांटा बन गया है, जिस कारण से बीजेपी को 2024 में दिल्ली की सत्ता हाथ से फिसलते दिख रही है। इसलिए केंद्रीय जांच एजेंसियों की मदद से विपक्षी दलों के नेताओं को बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। लेकिन आईआरसीटीसी में हुए कथित घोटाले मामले में अगर तेजस्वी यादव को दोषी ठहराया गया और उन पर जो धाराएं लगाई गई हैं उसमें उन्हें सजा सुनाई जाती है, तो फिर तेजस्वी का राजनीतिक करियर ही मुश्किल में फंस सकता है। केंद्र सरकार को अब तेजस्वी खटक रहे हैं, इसलिए सीबीआई को उनके पीछे लगा दिया है और बीजेपी की इस दिक्कत का कारण है 2024 चुनाव और तेजस्वी के कारण ही वो बिहार की सत्ता से बाहर हुई है। लेकिन बिहार की महागठबंधन सरकार ने भी ठान लिया है कि बीजेपी कोई पैतरा अपना ले, अब वो पीछे हटने वाली नहीं है और 2024 को लेकर अब नीतीश ने नई रणनीति बनाई है, जिससे बीजेपी के छक्के छूट सकते हैं। nitish kumar 2024 के लोकसभा चुनावों में बीजेपी को उसी के दाव से हराने की तैयारी में जुट गए हैं। पहले बीजेपी को बिहार की सत्ता से बाहर किया और अब केंद्र की सत्ता से बाहर करने की तैयारी है। और इसके लिए nitish kumar अब यूपी पर फोकस कर रहे हैं, क्योंकि दिल्ली से बीजेपी को हटाने के लिए यूपी में बीजेपी को हराना जरूरी है। और अब संकेत मिल रहे हैं कि nitish kumar दो दशक बाद लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार हैं। 2004 में nitish kumar ने अंतिम बार लोकसभा चुनाव लड़ा था, उसके बाद से वो बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं। 2004 के लोकसभा चुनाव में nitish kumar नालंदा और बाढ़ दो सीटों से चुनाव लड़े थे, जिसमें से नालंदा में उन्हें जीत मिली थी, जबकि बाढ़ सीट से वो मामूली अंतर से हार गए थे। और अब 2024 में nitish kumar फिर से लोकसभा चुनाव लड़ने के संकेत दे रहे हैं और जिस तरह से नरेंद्र मोदी ने 2014 में दो सीटों पर चुनाव लड़ा था, उसी तरह से nitish kumar भी 2024 में दो सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं। इसमें से एक सीट बिहार की नालंदा होगी, क्योंकि इस सीट पर बीजेपी की ओर से आरसीपी सिंह का लड़ना तय माना जा रहा है और nitish kumar उनसे हिसाब भी बराबर करना चाहते हैं। और दूसरी सीट उत्तर प्रदेश की फूलपुर होगी। इस सीट का प्रतिनिधित्व देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू भी कर चुके हैं। फूलपुर सीट पर कुर्मियों की अच्छी खासी आबादी है, इसलिए ये सीट nitish kumar के लिए सुरक्षित समझी जा रही है। साथ ही फूलपुर की दूरी बनारस से लगभग 100 किलोमीटर है। ऐसे में पीएम मोदी की संसदीय सीट के साथ ही पूरे यूपी तक इसका प्रभाव पड़ेगा। और जेडीयू अगर अपनी रणनीति में कामयाब हो जाती है तो बीजेपी के लिए यूपी जीतना बेहद मुश्किल हो जाएगा। nitish kumar फूलपुर से चुनाव लड़ते हैं तो ऐसी स्थिति में उन्हें पूरे विपक्ष का भी समर्थन मिलना तय माना जा रहा है। कांग्रेस और सपा गठबंधन की ओर से तो इस तरह के संकेत पहले ही दे दिए गए हैं। nitish kumar 10 दिन पहले जब दिल्ली आए थे तो उन्होंने rahul gandhi और मुलायम सिंह यादव से मुलाकात भी की थी। साफ है, अब बीजेपी के लिए यूपी का रास्ता भी बंद होता दिख रहा है। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह से जब सवाल किया गया कि क्या nitish kumar फूलपुर से चुनाव लड़ने की तैयारी में है, तो उन्होंने इस संभावना से इनकार नहीं किया। यानी साफ है कि जेडीयू नीतीश को मोदी के खिलाफ लड़ाने की तैयारी कर चुकी है। इसके साथ ये भी साफ हो गया कि nitish kumar ने अब पीएम पद पर अपनी दावेदारी भी कर दी है। और बुलेटिन के आखिर में बात 75 साल बाद देश में चीतों की वापसी की। आज मध्य प्रदेश के श्योपुर के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में पीएम मोदी ने चीतों को छोड़ा, लेकिन इस पर विवाद भी शुरू हो गया है। चीता प्रोजेक्ट को लेकर कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ने दावा किया कि चीतों को भारत लाने का प्रयास यूपीए की सरकार के चलते ही सफल हो पाया। 2009 में मनमोहन सरकार ने चीतों को भारत लाने का प्रोजेक्ट तैयार किया और उस पर अमल शुरू किया, जिसे आज पूर्ण सफलता मिली। और कांग्रेस की कोशिश का लाभ उठाने की कोशिश अब बीजेपी कर रही है। चीता प्रोजेक्ट के लिए 25 चार दो को केपटाउन की मेरी यात्रा का जिक्र तक ना होना इसका ताजा उदाहरण है। क्या कुछ हुआ आज और कांग्रेस के इन आरोपों में कितनी है सच्चाई, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज जन्मदिन है और इस खास मौके को और भी खास और यादगार बनाने के लिए पीएम मोदी ने नामीबिया से आए आठ चीतों में से तीन को मध्य प्रदेश के कूनो पालपुर नेशनल पार्क में बने क्वारंटाइन बाड़ों में छोड़ दिया है। इसके साथ ही चौहत्तर साल बाद भारत में चीतों की आवाज सुनाई देगी। इन चीतों को विशेष विमान के जरिए ग्वालियर एयरपोर्ट लाया गया था और अब इस प्रोजेक्ट की गूंज हर तरफ है। इतना ही नहीं, सोशल मीडिया पर भी पीएम ही छाए हुए हैं। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है कि किसी छोटी सी चीज को बहुत ज्यादा हाईलाइट करना बीजेपी को बखूबी आता है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि जिस प्रोजेक्ट पर आज मोदी सरकार तारीफें लूट रही है, हर जगह पीएम की चर्चा हो रही है, असल में ये प्रोजेक्ट इस सरकार का है ही नहीं, बल्कि ये प्रोजेक्ट है यूपीए सरकार का, जिसे साल 2009 में यूपीए की सरकार के दौरान शुरू किया गया था। हालांकि इससे पहले साल 1970 में ही ये कोशिश हुई थी, लेकिन उसके बाद साल 2008-2009 में ये कोशिश हुई, जिस दौरान प्रोजेक्ट चीता का प्रस्ताव हुआ। उस समय भारत में यूपीए की सरकार थी और प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह थे। मनमोहन सिंह की सरकार ने इसे मंजूरी दी। मंत्रालय ने वन्यजीवन विशेषज्ञ एम के रंजीत सिंह, एक अमेरिकी अनुवांशिकी विज्ञानी स्टीफन ओब्रायन और सीसीएफ के लारी मार्कर से विचार विमर्श करने के बाद 2010 में नामीबिया से 18 चीतों को मांगने का प्रस्ताव किया गया था। उसी साल तत्कालीन वन एवं पर्यावरण मंत्री जयराम रमेश अफ्रीका के चीता आउटरीच सेंटर भी गए थे। चीतों को भारत लाने की पूरी तैयारी थी। साल 2010 और 2012 के बीच 10 स्थलों का सर्वेक्षण किया गया था। मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान नए चीतों को लाकर रखने के लिए तैयार माना गया, क्योंकि इस संरक्षित क्षेत्र में एशियाई शेरों को लाने के लिए भी काफी काम किया गया था। पर्यावरण और वन मंत्रालय ने 300 करोड़ रुपए खर्च कर चीतों को बसाने की योजना को औपचारिक रूप दे दिया था, लेकिन साल 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रोजेक्ट पर रोक लगा दी थी और करीब सात साल बाद साल 2020 में कोर्ट ने इस रोक को हटाया, जिस कारण से ये ताज मोदी सरकार के सर सज गया है और आज सरकार यूपीए सरकार के प्रोजेक्ट पर खुद का नाम कर रही है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।